अज गल करांगे बौपक्खी शक्सियद बल्राज सानी हो राँदी बल्राज सानी उग्ये पारती फिल्मी आदाकार अते अंग्रेजी ते पंजाबी दे लेखक सन बल्राज सानी ने पावे कवितावी रची नाटक वी रच्या परंतु साहित विच उना दी वड़ी पच्छान निबंद लेखक अते सफर नामा कारवजो हैं बल्राज सानी अपनी तर्ती ते अपने लोका नाल मोध रिष्टे विच बज्जे होय साहित कारसन उनानू बंबई दी चका चौन्द विच वी पिंडी दी पाशा विच ली मिठास नई पुल दी पेश है बल्राज सानी हुरादा लिख्या होया पर सिद लेख अत्रू कल कते एक बंगाली फिलम विच काम करन गया होया साह कल ही मुणया हाँ जुबान चंगी तरा ना ओंदी होवे तक काम बहुत ओखा हो जान्दा है बड़ा ठक्या होया हाँ आज स्वेरे ठकावत मार्या बिस्त्रे तो उठ्या नई सी जान्दा चादी प्याली पींदा अकबार देख रहा साह नौकर ने आके दस्या बार एक मुंदा तो अनू मिलन आया होया है मालूम हुंदा है पैसे मंगेगा मैं उसनू क्या टाल देशूं हाला पुरी तरा तियार भी नई सी होया कि अगा तुकादा तांता वाज गया जिस्तो हर फिल्म स्टार दी बीवी बेजार रन्दी है पहला एक प्रड्यूसर आया अदा को कंटा उसने जाया किता जदो मैं बंबई दिया सडका उपर एक एक पैसे ली मोताज फिर्दा सां उसनू मेरी अबिने कला दा जा इस गल दा कि असी कालेज दे जमाने विच मित्तर सां कोई पाज नहीं सी पर हुण ओ मेनू प्रावां तो वी वद प्यार दै ते सतकारदा है ते उमीद करदा है कि मैं जरूर पहले सत दिन उस दे पिक्चर विच मुफ्त काम करन ली राजी हो जावांगा इस दोरान ओ डिस्ट्रीब्यूटरा नाल अपना बिजनस पका कर लवेगा ते बाद विच मेरी पूरी फीस फिल्म बनन दे दुरान ही मिल जाएगी थोड़ी देर बाद एक होर सजन तश्रीफ लै आए अज एतवार है जू हुते परिवार सैथ पिक्निक करन आई हन उनानो एक छुरी चाई दी सी पिक्निक तो बाद वापस दे जानगे पर छुरी लैके विदा होन चवी उनानो अता कंटा लग गया ग्यारा को वज्जे होन गे जोदो मैंनो निजात मिली मैं दर्वाजा बंद कीता ते नौकर नो बुलाया एक एनली की हुन जो भी आवे उसनो आख देवे के मैं कार नहीं आ अचानक बारी विच्चो बार नजर पई छजे हेट अथरू पनियां दो अखां मेरे वल पाठ पाठ के वीक रहियां सन अंदाजा कीता ओ मुंडा होवेगा जिस बारे नौकर ने स्विरे दस्या से तेन कंटे हो गए सू अथे बैठे नू पक्खा टीठ मालूम हुन दाए कई ते दिने राती पैरा देन लग पैंदे हन तल दे ही नहीं किसे दा बटवा चोरी हो गया, किसे दी मा बिमार है, वतन जानली पैसे चाई दे हन कुझ पतानी चलदा केडा सच्चा, केडा चूटा है ओ ही फिल्म स्टार चैन नाल बैठ सक दे हन जिना ने फाटक ते दर्मान खड़े किते होन जा रा जान्दिया नू पैपीत करन वाला कुटा पालिया होवे पर मुंडे ने मैंनू वेख लिया है, हुण मिले बगैर चारा नही मैं दर्वाजा खोलिया, ओकूल आया, गोरा जिया मुंडा, स्तारा अठारा वर्यादा होवेगा हाथ बन के बोलिया, तो आडे नालिक गाल करनी है पापाजी बिल्कुल पिंडी दी बोली, मैं अंद्रो थोड़ा जया पिगल गया, पर फिर रोक्या अपने आपनू कटोरता नाल क्या, देखो जी, मैं इस विले उक्की कोई पैसे दी मदद नहीं कर सकता मैं पैसे मंगन नहीं आया, पापाजी, कोली वाडा कैंप दे मंदर विच मैं पजण गौना वाँ ते पंडत मैंनू दोवे वेले रोटी खवा दिन दाए पैसे नी चाई दे, ते फिर होर की चाई दाए मैंनू किद्रे काम लुआ दियो पापाजी फे रखा विचो टप टप अथरू मैं फाउंटेन पैन वेचदा हुंदा सां मेरी जेब कतरी गई है, साथ रुपे किसी कड लेने इंज मालूम हुंदा है कि राट तोरदेन अमीरा दे बनिस्पत जेबावी गरीबा दिया ही ज्यादा कटिया जान दिया हन फिर मैं की करापरा मैं आख्या इथे हर रोज चार पंज आदमी आजान देने जिना दिया जेबा कटिया हुंदियाने मैं किस-किस दी मदद करा, तैन्नू अंदाजा नहीं एथे हर रोज कितने आदमी ओंदे हन अच्छा ज़रा ठैर, एक कै कि मैं अंदर आ गया, उस दी पिंडी वाली बोल चालनी मेरा दिल फिर पिगलोना शुरू कर दिता सोचया वी रुपे देध्या सुं, फिर नवे सिर्थो फाउंटेन पैना दा काम शुरू कर देवेगा कुझ ना कुझ मदद ता इस मुंडे दी जरूर करनी चाहिए दिये कोलीवाडा कैंप ने मंदर विच एप पजन गौंदा है नानक सिंग नावलिस ने अपनी आप बिती विच लिख्या है कि निक्की उम्रे उसनोवी गुर्मंदर विच पजन गौंदा शौंक सी ओदो नानक सिंग हंस राज सी मैं निक्के हुंदे आर्या समाज विच पजन गौंदा हुंदा सा हंस राज ते बलराज वांग ए मुंडावी पिंडी पिशौर दे पासे दा है पता नी की ना है उस दा मैंनो कोली वाड़ा कैम्प विच जाके वेखना चाई दा है उते हजार पिंडी पिशौर वाले आके वसे होए होन की बंबई विच पंजाबियां दी कोई सांजी संस्था हूनी चाही दी है मज़भी तफरके तो अजाद होके मुसीबत जदा पंजाबियां दी मदद करे सिंधिया ने कैसिया सूनिया सुसाइटियां बनाया हूई यहन उस दिन जैपूर दे एक टीवी सैनेटोरियम विच्चों एक सिंधि मुंडे दा खत आया सी उस लिख्या सी मेरे बिमार हो जाननाल मेरी मानू कमा के खौन वाला कोई नही रया जित्व तक ए चिंता मैंनू लगी होई सी मैंनू किवे दवाईयां फैदा कर सक दिया हन मैं मुंडे दा खत बंबई दे एक सिंधि कालेज दे प्रिंसिपल श्री अडवानी नू पेजया सी उनाने तिन सिंधि सुसाइटियां दे पते मैंनू पेजय आते एना सुसाइटियां ने फोरण मुंडे बारे तैकी कात करके उस दी मदद करन दा इकरार किता बंबई दे पंजाबियां ने कोई ऐसी अंजुमन नई बनाए ओ आर्या समाज बनाओंदे हन सनातम तरम सवादा मंदर बनाओंदे हन फिर आपस विच लड़ना शुरू कर दिन दे हन क्यों न इस कुरीत नू बदलन लेई हाथ पैर हिलाया जावे इस बारे पंजाबी साहिट सबादी मीटिंग विच इस गालदा जिकर छेडांगा फॉलादी अलमारी नू चाबी कुमा के खोल दियां ख्याला ने फेर पल्टा खादा दस भी कोई नी दोर पे देके विदा करांगा इस नू देश दी पुखनंग दूर करन दा कम सरकार दाए ना कि एक एकला व्यक्ती ते ना सबा सोसाइटियां कोई वड़ी मदद कर सकदियां हन दान देन नाल कोई स्वाल हाल नी हुन दे जे दो पैसे जोडन ते इस रोजी रोटी कमॉन दी गुलामी तो अजाद होके कोई मन पसंद साहित कम करन दा इरादा है तक कमीन गी अक्तियार करनी पवेगी हाला पिछले मीन नहीं ता ओ हैदराबादी मुस्लिम मुंडे दा इलाज करौन आति उसनों कारपे जवान विच दो सो रुपए खर्च हो गई सन जदो खुद अपने कोल कुझ नहीं होवेगा फिर किसकोल मंगण जावांगे इस विले में मशुहूर कलाकार हाँ अपने आपनों नियम विच टालना पवेगा वक्त दीवी ते पैसे दीवी कदर करनी पएगी फिल्मी काम या भी पतास्या दी बारिश वांग है इस दा कोई विसा नहीं मैं चार उपए कड के बाहर आया महसूस होया जितना आदमी वड़ा हो जान्दा है उतना ही कमीना हो जान्दा है दुनिया दियां तमाम वडियां वडियां हस्तियां बारे असी पढ़ दे हां कि उना दी जिन्दिगी विच बड़ा डिसिप्लेंस सी ओ कदे एक मिंट भी जाया नहीं सन कर दे अपनी दिन चर्या नू बड़ी द्रिडता नाल निबॉंदे सन स्कूला विच अनू पढ़ाया ग्यासी कि एसे सिफत करके उस जिन्दिगी विच अगे वद गे सन वड़े लोकां दी ए सिफत छोटेयां उपर बड़ा परभाव पौंदी है पर दरसल इस किसम दा स्वै संजम स्वार्थ दी निशानी नहीं जेडा समाज छोटेयां ते वड़ेयां विच वण्डया होवे उस विच छोटे अपनिया मुश्किला हल करवाण ले वड़ेयां वाल नठ दे हन ते इस हमले तो बचन ले वड़े अपने आले द्वाले स्वै संजम दी दिवार खड़ी कर लें दे हन ता जो उना दे दया पंडार विच और छोटे सारा कुझ कड़ के इना ले जान स्वै संजमी बणन दी तौफीक ही वड़े नू है छोटे नू ए तौफीक कित्थों? मैं बाहर आया मैं रुपए उस्दे हाथ विच दिते ते केहा ए चार उपए लेलो जी नौकरी नूकरी दी उमीद मेरे को लोना रखो मुंडा कहन लगा मैंनू बड़ी शरम पे यांदिये पापाजी तौँ आनू साच दसा मैं दो वारी पहले वी तौँ अडेकारदा चकर मार गया पर अंदर आंद्या चकदा सा मैं क्या पता नी पापाजी की सोचन ओहो प्यारी मिठी बोली पिंडी दी खुली डुली पिंडी दा आत्मी इंज बोलदा है जिवें पंजाबी जुबान दा इक एक लफ्स उसने तो के तै करके अपने हिर्दे विच बिठा रख्या होवे उसनों ओ बड़े सुथरे ते मिठे टांग नाल मुहों करदा है ते सुनन वाले नों इस मिठी बोल चाल दे पिछे एक शीशे वांग चमक दी होई शक्सियत दिखाई देन लग पैंदी है तो पिंडी दा आए? जी पुनाने के ले सा डा अपना मकान होंदा सी मिरे पिता जी मोटर दा कम करदेने आज कल देरा दून रहन देने मिरे चाचा जी योगी नाथ होनी पिंडी विच कांग्रस दे बड़े वड़े वर कर होंदे सन योगी नाथ? मेरे काल जी नू एक तकाजया वजया कि एक कंगाल बदहाल मुंडा मेरे परम मितर योगी नाथ दा पती जाए? मेरे स्वै संजन दी दिवार मैनू इंज जापया मुंडे ने एक मुका मार के तोड़ दिती है मैं उस्दे मुड़े आते हाथ रख्या ते उसनू अंदर बैठक विच लिया के सोफे ते बिठा देता किथे ने योगी नाथ हो नी आजकर? दिल्ली विच जी ओना दाता कांगरस विच बड़ा रसूक सी ओ तेरे वास्ते कुझ नहीं कर सकदे ओना दी तबियदा ता तो अनू पताई है जी मुड़े ने हसके क्या महरोली विच एक निका जया दो मंजला मकान लिया होयाए उपर रेंदे ने ते थलवी मंजल ते दवा खाना उना ने खोल लिया होयाए किसे को लो पैसे नी मंग दे एक संदुकडी जी रखी होये उस विच किसे दी मर्जी होवे ता कुछ पा जावे इकवारी एक जनानी ने फर्यात किती कि एक मकान जेड़ा उसनू अलाट हो चुका सी सरकारी अफसर ने पैसे खाके किसे होड़े नाम करवा दिता योगिनाथ जी ने जाके पता किता गल सच्ची सी उस सिद्धे जवाहरलाल नेरू दे बंगले उपर गई ते पंडत हुरानू कैन लगगे इस जनानी नाल इनसाफ होना चाहिदा है नेरू ने पता किता उस अफसर ने बढ़ियां माफियां मंगियां पर अलाटमेंट ओ कर चुक्या सी उसनू दिलियों तबदील करके किद्रे होर पे जडिता गया ते फिर नवे सिरे तो अलाटमेंट कीती गई ते मकान उस औरत नू मिल गया पर अपने कारवालिया दाता उनना क्लेम भी दाखन नहीं करवाया तू अथे बंबई किस तरह आया है मैं हालावी उसनू नहीं दस्या कि योगी हुरी मेरे बड़े प्यारे दोस्तने नैरू दा बंगला वड़ाए मेरी इतनी तौफीग नहीं कि मुंडे नू अपने कारठेर आलवा मैं अपने दिल दिया दिवारा सलामत रखना चौनदा सां मैं जितनी मदद आसानी नल कर सकांगा करांगा जजबाती पान विच मैं नहीं ओना जाती तोर ते नैरू ने एक इस औरत दी ही मदद नहीं किती उसने हजारा दी मदद किती होवेगी नैरू सच मुझ बहुत उचे आदर्शा वाला आदमी है मनुकता लई प्रेम ते दर्द रखन वाला आदमी है पर फिर वी उन्हें अपने आपनो एक मजबूत किले विच बंद किता होया है क्योंकि उसनों वी मालूम ही होवेगा कि चाली करोड इंसाना दी पुख नंग ते उना नाल हो रहियां बे इंसाफियां दा इलाज ओ इकल्यां नहीं कर सकता जरूरत निजाम नू बदलन दी है जरूरत अमीर ते गरीब दे पेद नू खतम करन दी है मुंडा कह रहा सी मेरा एक चाचा एपटा बात फसादां विच कतल हो गया सी उस दा सारा टबर वी साडे कोली रेंदा है देरा दून पिता जी हुन टेक्सी चलौन देने उस पासे बड़ी बेरोजगारी है पापा जी तो अनू कैद सा मैं एक मोटर साइकला वाले दी दुकान ते छे महीने काम करदा रहा पर उस में नू एक कॉड़ी न दित्ती मैं अपने पिता जी दे सिर्थे बोज बनेया होया सा इथे आके मैं पेपरामेंट वेचनिया शुरू कितिया पर पुलिस वाले हर चौथे पंजवे दिन फड लेंदे सन ए बड़े पैड़े लोक ने पापा जी रिश्वत वी लेंदे ने ते फेर वी खेडानी छट दे चार पंज वारी पंज पंज रुपे जुर्माना होया इकवरे जुर्माना देन जोगे पैसे नई सन मेरे कोल मैजिस्ट्रेट ने मैंनू जेल पेज दिता सत दिन जेल विच कट आया एंप्लोईमेंट एक्सचेंज विच वी ना लिखवाया होया है फाउंटेन पैनादा काम मेरा चंगात उर्पया सी पर जेब कतरी गई सडकते लडाई जेई पैई हुंदी सी मुटंगे कोल मैं खलो के विखन लाग पया बस पापाजी त्रे रुपे तुसी वापस लेलो एक रुपया मैननू काफी है जान्दी वारी पैदल ना जासां बस ते चला जासां रोटी मैननू पंडत खवा दिन दाए सों पर मातमा दी मैं त्वाडे कोलो पैसे मंगन नहीं आया मैननू किदरे कोई काम ले देओ उफ ए मुंडा मैननू कितना चंगा लगण लग पयाए मेरा दिल करदा है इसनू जफी मार लवा इसनू एथो जान ही ना दिया मैं कितनी देर दिलनू पथर बनाई रखांगा कितनी देर स्वैसंजम्दे के ले दी हिफाज़त कर सकांगा देखो बेटे मैं क्या मैं तुआनू पंजार उपे देना वा तु अपना फाउंटेन पैनादा कम फिर शुरू कर दे नहीं पापाजी उन्हें ला परवाई जही नल जवाब दिता जिवें पंजार उपे उस दिया नजरां विच कोई चीज ही ना हून मैं पुलस को लो बड़ा तंग आ गया हाँ नाले हुन बार्षा शुरू हो गयाने इस मौसम विच सडकां ते फिर फरा के चीजां वेचना बड़ी ओखी गाल है तुसे कोशिश करो किसे ना किसे तरह मैंने कोई छोटी मोटी नौकरी द्वा दियो मेरा वड़ा प्रा मेट्रिक पास करके चार साल बेका रहा पर हुन उसनू लाला इश्वरदाजी नवी मेले विच कलरकी मिल गई है ओ बड़ा सुखी हो गया है मैं सोच विच पैगया दिल विच अपने दोस्ता दे नाम गिनन लग पया जेड़े शायद अपनी दुकान ते अपनी फैक्टरी विच जा अपनी स्टूडिय विच इसनू कोई कम दे सकन चंगा तु कल स्वेरे नौ वजे मेरे कार आ जाई मैं तनू अपने नाल मोटर ते बिठाल के दो चार थावा ते लै जावांगा तो फिकर ना कर मैं तेरी मदद करांगा कुझ ना कुझ होई जावेगा अच्छा पापाजी मैं कल स्वेरे आ जासा ए कैके उसने रुपएदा एक नोट अपने खबे हाथ विच फड़ लिया ते बाकी तिन नोट मेरे पैरां विच सुट दिते ते जल्दी नालबार नाठ गया मैं दर्वाजे कोल आके उसनो जान देयां विखन लग पया उस खुददार किसं दे मारे होई प्यारे पिंडी दे मुंडे नू मेरे परमितर योगीनाथ दे कंगाल पती जे नू योगीनाथ जिसने सारी उमर निर्सवार्थ होके कांगरस दी सेवा कीती अजादी लई लड़न दे जुर्म विच अंग्रेजां दियां जेलां कटियां अज उस दा अजीज पुल्स नू रिश्वत ना दे सकंडे जुर्म विच कांगरस हकूमत दियां जेलां कटदा है मैं ए फर्याद किसको लेके जावां अखीर मेरा दिल पंगर ही पया ते मेरियां अखां विचों टप टप अथरू दिगण लगपए बिलकुल ओहो जए जेडे पहली नजर पैंदियां मैं मुंडे दियां अखां विचों दिगदे वेखे सन सो एसी लेक अथरू उमीद कर दी हां तो आनू एप पसंद आया होवेगा पिछले हफते दी कहाणी आप एंद फात्मा नू सुरोत्यां वलो बहुत हुंगारे मिले आप सब दी दिलों तानवा दी हां शुक्रिया